Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग idioms and phrases का पार्ट 11 करेंगे। इससे पहले के सभी पार्ट्स हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके इजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं पहले इडियम की तरफ। पहला इडियम है विथ वन वॉइस। देखिए, विथ वन वॉइस का मतलब होता है इनकम्प्लीट एग्रीमेंट, मतलब जब सारे लोग किसी एक चीज़ के प्रति सेम ओपिनियन एक्सप्रेस करें उसे बोलते हैं विथ वन वॉइस, मतलब एक मत होकर सर्वसम्मति से, ये हो जाएगा विथ वन वॉइस। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is unanimously. Unanimously का मतलब होगा एक मत होकर। Option B is vehemently. Vehemently का मतलब है इन अ पैशनेट मैनर या फिर विथ ग्रेट फीलिंग, मतलब आवेगपूर्ण, प्रचंड या प्रबल रूप से। Option C is loudly. Loudly मतलब ऊंचे स्वर में। And option D is strongly. Strongly का मतलब हो जाएगा प्रबल रूप से। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा क्वेश्चन है, मतलब इडियम है with one voice, which means एक मत होकर, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यूनानिमसली, जिसका मतलब होगा सर्वसम्मति से एक मत होके जब सारे लोग सेम ओपिनियन एक्सप्रेस करें किसी के प्रति। होप आपको ये इडियम क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला इडियम है एट द फर्स्ट ब्लश। अब इसको हम लोग दूसरे नाम से भी जानते हैं, जैसे कि एट द फर्स्ट ग्लेंस या फिर एट द फर्स्ट साइट, मतलब व्हेन यू फर्स्ट सी और एक्सप्रेस समथिंग, जब आप पहली बार किसी चीज़ को देखते हैं या आपको जब पहली बार किसी चीज़ की अनुभूति होती है, एक्सपीरियंस होता है, उसी को बोलते हैं एट द फर्स्ट ब्लश, मतलब पहली नज़र में। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is first attempt, मतलब पहला प्रयास। Option B is first sight, मतलब पहली नज़र। Option C is first step and option D is first phase. तो ये जो है फर्स्ट स्टेप और फर्स्ट फेज दोनों का मीनिंग सेम होगा, पहले चरण में। तो हमने सभी ऑप्शंस के मीनिंग जान लिए और यहाँ पे ये जो हमारा इडियम है एट द फर्स्ट ब्लश, जिसका मतलब हो जाएगा पहली नज़र में, इसका सही आंसर होगा option B first sight. Hope आपको ये इडियम क्लियर है। आगे बढ़ते हैं।
अगला Idiom है हमारा ऑल ग्रीक। देखिए, अगर मैं आपको ऐसा बोलूं कि it's all Greek to me, इसका मतलब हो जाएगा it is difficult for me to understand. मतलब कि जब कोई चीज़ फॉरेन नेचर की है जिससे मैं पहले से परिचित नहीं हूँ तो वो मेरे लिए समझने में आसान नहीं होगी, मैं उसे इजीली नहीं समझ पाऊंगी, मेरे लिए उसे समझना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, कठिन होगा। इसी को बोलते हैं हम ऑल ग्रीक। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is strange. Strange का मतलब हो जाएगा अजीब, विचित्र। Option B is incomprehensible. Incomprehensible का मतलब हो जाएगा इम्पॉसिबल टू अंडरस्टैंड, जिसे समझना असंभव हो। Option C is inaudible. Inaudible means जो आसानी से सुनाई ना दे। And option D is uninteresting, which means नीरस या फिर अरुचिकर। तो हमने सभी ऑप्शंस के मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा Idiom है all Greek, which means something that is difficult to understand, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी इनकॉम्प्रिहेंसिबल, मतलब ऐसी कोई चीज जिसे समझने में आसानी ना हो, जो आसानी से समझ ना आए, उसे बोलते हैं ऑल ग्रीक। होप आपको ये Idiom क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला Idiom है हमारा शो द वाइट फेदर। अब देखिए, ये जो एक्सप्रेशन है शो द वाइट फेदर, ये निकला है एक गेम से। आपने देखा होगा कॉक फाइटिंग करके एक गेम होता है। तो ये जो कॉक फाइटिंग गेम है, इसमें दो बर्ड्स एक दूसरे से फाइट करते हैं और जिस बर्ड की टेल में वाइट कलर का फेदर होता है, मतलब जिस पक्षी की टेल में सफ़ेद कलर का पंख होगा, तो वो कायरता की निशानी बताता है। मतलब वो जो पक्षी है, वो पक्षी जो है वो इन्फीरियर ब्रीड का है या फिर बैड ब्रीड का है, मतलब उसे कम आंका जाता है। माना जाता है कि इसमें साहस की कमी है और ये कायरता की निशानी है टेल में वाइट फेदर होना। तो ये इसका मीनिंग निकलता है शो द वाइट फेदर, मतलब साहस की कमी। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is show signs of cowardice, मतलब कायरता की निशानी। Option B is act arrogantly. Act arrogantly का मतलब हो जाएगा घमंड में आके काम करना। Option C is show intimacy, मतलब बहुत ज़्यादा घनिष्ठता दिखाना या फिर अति निकटता दिखाना। Option D is act impudently, मतलब जब आप कुछ काम करें, जब आप अपना कोई काम करें तो उस काम को करने में बिल्कुल भी झिझक ना हो, आपको बिल्कुल भी शर्म ना आए, उसी को बोलते हैं एक्ट इम्प्यूडेंटली, मतलब एकदम प्रभावशाली ढंग से काम करना। होप आपको ये सारे ही वर्ड्स क्लियर है, ये सारे ही ऑप्शंस क्लियर हैं। और यहाँ पे ये जो हमारा Idiom है शो द वाइट फेदर, इसका सही आंसर होगा option A show signs of cowardice, मतलब कायरता की निशानी। आगे बढ़ते हैं अगले Idiom की तरफ। अगला Idiom है हमारा ट्रम्प्ड ऑन। ट्रम्प्ड ऑन का मतलब हो जाएगा टू मेकअप और Invent a story और एन एक्सक्यूज, मतलब कि मनगढ़ंत कहानी की रचना कर देना, अपनी तरफ से थोड़े आर्ग्यूमेंट्स और कमेंट्स वगैरह ऐसे ऐड कर देना किसी चीज़ में और एक अपने मन से ही कोई कहानी या एक्सक्यूज, कोई भी बहाना तैयार कर देना, इसी को बोलते हैं ट्रम्प्ड अप। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। Option A is translated. Translated का मतलब हो जाएगा एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करना। Option B is sang with the music of a trumpet. अब आपने ट्रम्पेट देखा होगा, ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि ब्रास मेटल का बना होता है और इसको हिंदी में बोलते हैं तुरही। तो आपने देखा होगा ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इसके आगे एक सिलेंड्रिकल कोन टाइप स्ट्रक्चर होता है और पीछे जो माउथ पीस होता है उस माउथ पीस में जब विंड ब्लो करते हैं तब इसमें से अलग-अलग साउंड सुनाई देते हैं। तो यही होता है trumpet. Option C is concocted. Concocted का मतलब हो जाएगा कोई भी मनगढ़ंत कहानी की रचना करना। And option D is copied, मतलब नकल करना, कुछ डुप्लीकेट कॉपी बनाना। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और ये जो हमारा इडियम है ट्रम्प्ड अप, मतलब कोई भी मनगढ़ंत कहानी की रचना करना, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कॉन्कॉक्टेड। होप आपको ये चीज़ क्लियर है। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपके साथ कुछ Idioms डिस्कस किए। आई होप आप सभी को इन सभी Idioms के मीनिंग क्लियर होंगे। और अगर अभी भी कोई डाउट रह गया है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.